News18 India.
Arvind kejriwal के खिलाफ ED की शिकायत पर राउज एवेन्यू कोर्ट आज सुनवाई करने वाली है। आज सुबह 10 बजे इस पूरे मामले की कोर्ट में सुनवाई होनी है। ED की तरफ से बार बार भेजे जा रहे समन्स की अनदेखी किए जाने के बाद ED ने दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। आपको बताएं, ED ने दिल्ली शराब घोटाला मामले से जुड़े हुए मनी लॉन्ड्रिंग के केस में अरविंद केजरीवाल को 5 बार समन्स अब तक जारी किए हैं, लेकिन एक बार भी ED के सामने अरविंद केजरीवाल पेश नहीं हुए। अब ED Rouse Avenue court पहुंची है और वहां पर उसने सुनवाई की मांग की है। बड़ी खबर, 10 बजे आज इस पूरे मामले पर राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई होनी है।
दरअसल शराब नीति केस में अब तक किस किस पर शिकंजा कसा गया, अब आपको वो बता देते हैं। ED इससे पहले 4 बार अरविंद केजरीवाल को दिल्ली शराब घोटाले की जांच के लिए समन्स भेज चुकी है, लेकिन वो एक भी बार ED के सामने पेश नहीं हुए। कहां कहां से शुरुआत हुई? 17 नवंबर 2021 से शुरुआत होती है, दिल्ली में नई शराब नीति लागू होती है जब मनीष सिसोदिया जो है यहां के मंत्री होते हैं। इसके बाद आती है अगली तारीख 8 जुलाई 2022, दिल्ली के मुख्य सचिव ने नई शराब नीति में घोटाले का आरोप लगा दिया और ये बात सामने रखी कि इसमें बड़े पैमाने पर घोटाला हो रहा है। 17 अगस्त 2022 को क्या होता है कि शराब घोटाला केस में केस जो है वो दर्ज कर लिया जाता है और यहां से जांच शुरू हो जाती है। इसके बाद आती है अगली तारीख। अगली तारीख को क्या होता है? 19 अगस्त 2022 सिसोदिया के घर दफ्तर समेत 31 ठिकाने होते हैं जहां पर छापेमारी की जाती है, इस केस से जुड़े हुए चीजों को खंगाला जाता है। 28 जुलाई 2022 को दिल्ली सरकार ने नई शराब नीति जो है वो रद्द कर दी और यहीं से जो है शक गहरा गया कि अगर सही था तो रद्द क्यों किया। 26 फरवरी 2023 को मनीष सिसोदिया गिरफ्तार हो जाते हैं। तो ED इससे पहले 4 बार अरविंद केजरीवाल को दिल्ली शराब घोटाले की जांच के लिए समन्स भेज चुकी है, लेकिन वो एक भी बार ED के सामने पेश नहीं हुए। ED ने पिछले साल केजरीवाल को पहला समन्स भेजकर 2 नवंबर को बुलाया था। उसके बाद केजरीवाल को दूसरा समन्स भेजा गया 21 दिसंबर को ED के सामने पेश होने के लिए, लेकिन वो नहीं गए। ED के तीसरे समन्स में केजरीवाल को पूछताछ के लिए 3 जनवरी को बुलाया गया, तब भी नहीं गए। इसके बाद केजरीवाल को चौथा समन्स भेजकर ED ने 18 जनवरी को ऑफिस बुलाया, आइए पूछताछ करते हैं, केजरीवाल तब भी नहीं गए। 2 फरवरी को भी केजरीवाल को ED ने 5वीं बार समन्स भेजकर बुलाया, लेकिन उन्होंने जाने से इनकार कर दिया, जिसके बाद आगे आगे केजरीवाल, पीछे पीछे ED और पहुंच गई कोर्ट कि ये बार बार बुलाने पर भी नहीं आ रहे हैं।